Hello friends and welcome in my YouTube channel the unique creator. So दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही मज़ेदार टॉपिक के बारे में। आपने देखा होगा कि हमारे घरों में दोस्तों ज़्यादातर क्या होता है कि जो एक स्विच लग, जो एक सॉकेट लगा होता है उसके साथ ही एक स्विच होता है, यानी कि सॉकेट का कनेक्शन जो है वो स्विच के साथ होता है। अब दोस्तों बहुत से लोगों के मन में ये क्वेश्चन होता है कि अगर हम इस स्विच को ON छोड़ दें और अगर सॉकेट के साथ कुछ कनेक्ट नहीं भी है लेकिन अगर हमारा switch ON है तो क्या bijli ka bill आएगा या bijli ka bill नहीं आएगा। तो दोस्तों ये हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। अब देखिए दोस्तों होता क्या है कि जब हमारा ये switch ON है और सॉकेट के साथ कोई भी उपकरण कनेक्ट नहीं है तो ऐसे में bijli ka bill आएगा या bijli ka bill नहीं आएगा, ये हमारे आज की इस वीडियो का क्वेश्चन है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है, इसके लिए हमें पहले ये समझना जरूरी है कि हमारी bijli ka bill आखिर घरों में आता कैसे है। तो देखिए दोस्तों हमें पता है कि हमारे घरों में एक मीटर होता है, उस मीटर में दोस्तों क्या होता है कि एक इनकमिंग और आउटगोइंग सप्लाई होती है, यानी कि यहाँ से हमारे घरों में बिजली की सप्लाई आती है, फेज़ और न्यूट्रल जो एक कनेक्शन दिया होता है हमारे मीटर को। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ से फेज़ और न्यूट्रल जो है वो जो हमारे घरों में सप्लाई दी जाती है आगे मेन स्विच को। अब दोस्तों ऐसे में क्या होता है कि जो हमारे मेन स्विच के जो सप्लाई दी है फेज़ और न्यूट्रल, अगर ये फेज़ और न्यूट्रल से हम आगे किसी चीज़ को कनेक्ट करते हैं, यानी कि कोई भी उपकरण अगर हम लगाते हैं तो वो बिजली को कंज्यूम करेगा, जिससे हमारे घरों में इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है जो ये रीडिंग्स मीटर नोट करता है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे बहुत ही एक अहम चीज़ जो समझने वाली चीज़ ये है कि अगर इस फेज़ और न्यूट्रल के साथ में इन वायर के साथ में कोई भी उपकरण कनेक्ट होगा तभी जो है वो मीटर रीडिंग को नोट करेगा और उसी बेस पर जो है हमारी bijli ka bill आएगा। अब दोस्तों जब ये ON रह जाता है, अगर हम मान लीजिए हमारा switch ON है लेकिन इसके साथ अगर कोई भी चीज़ कनेक्ट नहीं है, यानी कि अगर सॉकेट ओपन है, इसके साथ हमने किसी भी चीज़ को कनेक्ट नहीं कर रखा है, तो ऐसे में क्या होगा दोस्तों, कोई भी चीज़ जो है वो इस, इस टाइम इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम नहीं कर रही है, यानी कि बिजली को कंज्यूम नहीं कर रही है। सो ऐसे में क्या है दोस्तों, ये अभी तक बिल्कुल फ्री है, यानी कि switch ON कंडीशन में तो है, लेकिन यहाँ पे कोई भी जो बिजली की खपत है या यूँ कहें कि इलेक्ट्रिसिटी की कंजप्शन यहाँ पे जीरो है, इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं हो रही है। तो इसलिए दोस्तों अगर स्विच आपका ON भी रह जाता है तो डरने वाली बात कोई नहीं है, क्योंकि जो आपकी bijli ka bill है वो तभी आएगा जबकि यहाँ कोई उपकरण कनेक्ट होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ये छोटी सी वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। सो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, वेट करते हैं नेक्स्ट वीडियो का। ऐसी ही मज़ेदार वीडियो मैं आपके लिए और लेके आता रहूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पे नए हो तो ये प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much guys, keep supporting unique creator.